गाइस हमने सो फार बहुत सारे JavaScript में डॉम मैनिपुलेशन के मेथड्स देखे। हमने देखा कि सिबलिंग को कैसे प्राप्त करना है, पेरेंट को कैसे प्राप्त करना है, चाइल्ड को कैसे प्राप्त करना है। एक प्रॉब्लम के बारे में हमने बात की थी जिसमें कि हम लोग चाहते थे कि जो चाइल्ड हमको प्राप्त हो वो सिर्फ एलिमेंट चाइल्ड हो, लेकिन हमको मिल रहे थे कमेंट नोट्स भी, हमें मिल रहे थे टेक्स्ट नोट्स भी। उनको किस तरह से अवॉइड करना ये देखेंगे इस वीडियो में, और एक छोटी सी वेबसाइट बनाएंगे जिससे कि हमारे कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एलिमेंट ओनली नेविगेशन के बारे में, और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये क्या चीज़ है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक रैपल बनाएंगे। हमने अपने Ultimate JavaScript कोर्स के अंदर रैपल बना रखी है थर्टी सेकेंड तक, थर्टी थर्ड तक, और थर्टी फोर्थ रैपल हमारी होने वाली है एलिमेंट ओनली नेविगेशन। तो मैं यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक करूँगा और ये रैपल बन जाएगी, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक वेबसाइट बनाऊँगा, एक ऐसी वेबसाइट जो कि एक्चुअल में काम करेगी, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सी वेबसाइट होगी और थोड़ी सी अगली वेबसाइट होगी, बट हम लोग उससे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को सीखेंगे, ठीक है।
ठीक है।
तो मैंने यहाँ पर खोला index dot H T M L, script dot J S और style dot C S S, ठीक है। सी एस एस को एकदम इग्नोर करना आप लोग, ठीक है। मान लो मैं एक वेबसाइट बनाना चाहता हूँ और मान लो मैं एक वेबसाइट बनाना चाहता हूँ पोर्टफोलियो वेबसाइट, ठीक है, मैं बनाना चाहता हूँ। अब मैं यहाँ पर क्या चाहता हूँ कि मेरा एक nav बार हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक nav बार का इस्तेमाल करते हुए एक यू एल टैग लूँगा और यू एल टैग के अंदर मैं क्या करूँगा, एक एल I लूँगा और उसके अंदर मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से होम बनाऊँगा। फिर उसके बाद मैं यहाँ पर कुछ और इस तरह से बनाऊँगा, जैसे मान लो मैं बनाना चाहता हूँ अबाउट मी, और मान लो मैं एक बनाना चाहता हूँ हायर मी, ठीक है। और इसके बाद मान लो इसके अंदर मैं लिखना चाहता हूँ अपने बारे में, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक पैराग्राफ लिखा और मान लो मैंने यहाँ पर लिख दिया hey I am a good boy, ठीक है, कुछ इस तरह से मैंने लिख दिया।
ठीक है।
अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको रिलोड करूँगा तो ऑब्वियस सी बात है कि ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलेगी। मैं इसको थोड़ा बहुत स्टाइल कर सकता हूँ, बट वो पॉइंट नहीं है इस वीडियो का। मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि एलिमेंट ओनली नेविगेशन किस तरह से काम करेगा। अब मैं यहाँ पर स्क्रिप्ट डॉट जे एस में आऊँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी, मैं यहाँ पर लिखूँगा होम और मैं लिखूंगा let b is equal to document dot body, ठीक है। तो बी जो है वो डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी है। इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा कि बी डॉट, मैं यहाँ पर लिखूंगा कंसोल डॉट लॉग और लिखूंगा first child of B is, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा बी डॉट फर्स्ट चाइल्ड, ठीक है। और इसके बाद मैं लिखूंगा फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड, और आप लोग देखना कि इसमें क्या डिफरेंस है और ये किस तरह से अलग है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर अभी क्लियर करूँगा और आप लोग देखो मैं इसको जैसे रिलोड करूँगा, आप लोग देखना first child of B is लिखकर आ रहा है टेक्स्ट और first element child of B is nav. इसका मतलब क्या हुआ?
मैं नहीं बताऊँगा।
इसका मतलब ये हुआ कि जब हम फर्स्ट चाइल्ड का इस्तेमाल करते हैं तो हमको किसी भी तरह का चाइल्ड नोड देखने को मिल सक-, मिल सकता है। हमारे पास एक टेक्स्ट नोड हो सकता है, वो एक, अ, कमेंट नोड हो सकता है, वो एक एलिमेंट नोड भी हो सकता है। बट जब हम कहते हैं फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड तो हमें एलिमेंट ही मिलेगा, यानी कि अगर मुझे इसका चाइल्ड चाहिए बॉडी का तो मुझे वो मिल जाएगा नैव, चाहे मैं यहाँ पर कितने ही स्पेसेस दे दूँ, चाहे मैं यहाँ पर कितने ही कमेंट्स लगा दूँ, अभी भी मैं इसको रिलोड करूँगा तो मुझे यहाँ पर नैव मिलेगा, ठीक है।
अच्छा।
अगर मैं इस कमेंट को थोड़ा सा ऊपर ले जाऊँ कुछ इस तरह से और अब इसको रिलोड करूँ, मैंने एक्चुअली सेव दबा दिया, बट मैं अगर रिलोड करूँ तो first child of B is ये एक टेक्स्ट नोड आ जाएगा, ठीक है। इनफैक्ट इसको कमेंट नोड आना चाहिए था, फर्स्ट चाइल्ड ऑफ, uh, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो first child of B is comment, एक कमेंट नोड है फर्स्ट चाइल्ड ऑफ बी, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप लोग इसको अगर ऐसे करोगे और इसके बाद रिलोड करोगे तो first child of B is, एक मिनट ये थोड़ा सेव हुआ नहीं है शायद, कमेंट नोड आ जाएगा, ठीक है। तो देखो मैंने ऐसे लिखा तो फर्स्ट चाइल्ड ऑफ बी एक कमेंट नोड है, अगर ऐसे लिखूंगा तो फर्स्ट चाइल्ड ऑफ बी होगा एक टेक्स्ट नोड, ठीक है। ये एक्चुअली ऑटो सेव होता है और ऑटो सेव होने में थोड़ा टाइम लगता है। और अभी ये देखो अभी अभी कमेंट नोड नहीं, अभी टेक्स्ट नोड आएगा। हाँ टेक्स्ट नोड आ गया, आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो अगर हम लोग कुछ इस तरह से लिखेंगे तो हमें सिर्फ एलिमेंट चाइल्ड मिलेगा। अगर मैंने यहाँ पर फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड लिख दिया तो, तो इसे कहते हैं एलिमेंट ओनली नेविगेशन, ठीक है। तो नोट्स में मैंने लिखा हुआ है sometimes we don't want text और comment nodes, some links only take element nodes into account. For example document dot previous element sibling, previous sibling which is an element, ठीक है। Document dot next element sibling, next sibling which is an element. Document dot first child, first element child क्या करेगा, पहला चाइल्ड जो कि एलिमेंट है और last element child, last child जो कि एक एलिमेंट है, ठीक है। So I hope element only navigation आप लोग को समझ में आ गया। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को इस वेबसाइट को थोड़ा स्टाइल करके दिखाऊंगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि ये सारे नेविगेशन का इस्तेमाल करके किस तरह से मैं इनके स्टाइल्स को चेंज करूँगा, ठीक है। तो आप लोग देखो मैं एक फंक्शन यहाँ पर लिखूंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा कॉन्स्ट और मैं यहाँ पर लिखूंगा change body red is equal to, और ये होगा एक फंक्शन और मैं इसको कुछ इस तरह से लिखूंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी और मैं यहाँ पर लिखूंगा dot first child, first element child dot style dot Background is equal to red, ठीक है। और अगर मैं कुछ इस तरह से करूँगा और मैं अगर इसको रन करूँ चेंज बॉडी रेड को, तब आप लोग यहाँ पर देखना कि इसका जो बैकग्राउंड है वो रेड हो गया, ठीक है। इनफैक्ट इसका नाम मुझे चेंज बीजी रेड करना चाहिए था, चेंज बॉडी रेड नहीं, चेंज बीजी रेड करना चाहिए था। और बी इज इक्वल टू मैंने यहाँ पर ये किया हुआ है, first element child of B is ये किया हुआ है, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो first element child dot style dot background is equal to red करने से ये हो गया, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सी एस एस मैनिपुलेशन कर सकता हूँ कुछ ऐसा करके। मैं यहाँ पर भी आ सकता हूँ और मैं कुछ इस तरह से भी कह सकता हूँ कि भाई देखो यू एल की जो डिस्प्ले है उसको कर दो फ्लेक्स, ठीक है। और जैसे ही मैं ये सेव करके रिलोड करूँगा तो आप देखना ये कुछ इस तरह से आ जाएंगे, ठीक है। फिर मैं कह सकता हूँ यू एल की जो एल आई है उनका जो list, text list style, list style जो है उसको नन कर दो, ठीक है। इसको रिलोड करूँगा तो ये बिंदुएं चली जाएंगी, आप देख सकते हो। फिर मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर जो इसका मार्जिन है उसको टॉप बॉटम से ज़ीरो, लेफ्ट राइट से ट्वेंटी थ्री पिक्सल दे सकता हूँ और ये थोड़ा लेफ्ट राइट पे भी मार्जिन खा जाएगा, आप देख सकते हो। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, इसका जो बैकग्राउंड है उसको ग्रे दे सकता हूँ। आप देखो ये इसको बैकग्राउंड ग्रे मिल जाएगा जैसे ही मैं इसको रिलोड करूँगा तो। और मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, margin zero H T M L body को और पैडिंग ज़ीरो, ठीक है। मैं बेसिकली एक पहली वेबसाइट आप लोग को यहाँ पर बनाकर दिखा रहा हूँ और हम लोग थोड़ी बहुत उसमें एच टी एम एल भी डेफिनेटली यूज़ करने वाले हैं। तो अब मैं यहाँ पर ये देख रहा हूँ कि इसमें मार्जिन और पैडिंग क्या आ गई है। एक्चुअली बात कुछ ऐसी है कि यहाँ पर आ गई है एक स्पेस, ठीक है। तो बॉडी में कुछ मार्जिन ज़ीरो है, पैडिंग ज़ीरो है, सब कुछ ज़ीरो है और यहाँ पर स्क्रॉल बार भी आ गया है और ऊपर, ऊपर से मुझे कुछ स्पेस दिखाई पड़ रही है, ऐसा क्यों? एक्चुअली मुझे यूएल में मार्जिन ज़ीरो भी करना पड़ेगा तभी ये स्पेसिंग जो है वो हटेगी। मैं इसको रिलोड करूँगा, स्पेसिंग होपफुली हट जाएगी। हाँ हट गई। और मैं क्या कर सकता हूँ कि इसमें पैडिंग ऐड कर सकता हूँ, पैडिंग कर सकता हूँ ऐड let us से फाइव पिक्सल ज़ीरो की, ठीक है। टॉप बॉटम से मैं कर सकता हूँ फाइव पिक्सल और बाकी ज़ीरो कर सकता हूँ। इनफैक्ट क्यों ना इसे मैं पंद्रह कर दूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप एक बेसिक वेबसाइट बना सकते हो, ठीक है। आप फॉन्ट्स वगैरह इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसकी स्टाइलिंग वगैरह मैं JavaScript के कोर्स में नहीं कराना चाहता, but you got the point यार, ठीक है। आप यहाँ पर इसके कलर को भी चेंज कर सकते हो अगर चाहो तो। आप कलर वाइट करके इसको कुछ ऐसा बना सकते हो और बाकी सब चीज़ें जो है आप लोग एक्सप्लोर कर लेना, ठीक है। देखो ये वाइट कलर का हो गया यहाँ पर। तो JavaScript की सहायता से आप लोग first child, second child, last child, child nodes, अब चाइल्ड नोड्स का भी होता है, मैं आप लोग को दिखाता हूँ। अगर मान लो मैं ये यूएल जो है मेरा, इसके अंदर के सारे एलिमेंट नोड्स को लिस्ट करना चाहूँ तो मैं यहाँ पर सिंपली डॉलर ज़ीरो डॉट चिल्ड्रन लिख दूंगा और मेरे पास चाइल्ड एलिमेंट नोड्स आ जाएंगे। तो जो चाइल्ड एलिमेंट नोड्स होता है वो चिल्ड्रन होता है, ठीक है। आप चिल्ड्रन लिखोगे तो सिर्फ एलिमेंट्स आपके पास आएंगे। तो इस तरह की चीज़ें आप लोग सीखते जाओगे जैसे जैसे आप लोग प्रोग्रामिंग करोगे JavaScript के अंदर। आई होप कि आप लोग को एलिमेंट नोड्स वाला कॉन्सेप्ट जो है समझ में आ गया। अगर आप लोगों ने अभी तक JavaScript की Playlist को एक्सेस नहीं किया तो उसको ज़रूर कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो पे इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.